जीत की आदत, प्रकाश अय्यर द्वारा लिखित। सारांश। प्रकाश अय्यर की किताब द हैबिट ऑफ विनिंग, जीत की आदत, सफलता की राह पर आगे बढ़ने की कला और विज्ञान को बताती है। यह किताब न केवल सफलता के सिद्धांतों को स्पष्ट करती है, बल्कि प्रेरणादायक कहानियों और उदाहरणों के माध्यम से जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करने के तरीके भी दिखाती है। प्रमुख विशेषताएं। एक, प्रेरणादायक कहानियां। किताब में विभिन्न सफल व्यक्तियों की कहानियां शामिल हैं, जिनमें क्रिकेटर सुरेश रैना, रॉबिन उथप्पा, नवजोत सिंह सिद्धू और अनिल कुंबले के उदाहरण शामिल हैं। रोहित शर्मा का उदाहरण देते हुए अय्यर ने दिखाया है कि कैसे एक व्यक्ति मानसिक बाधाओं को दूर कर सकता है जो सफलता में बाधा डालती हैं। दो, व्यक्तिगत अनुभव। प्रकाश अय्यर ने अपने निजी और पेशेवर जीवन की घटनाओं को भी शामिल किया है, जिससे पाठकों को वास्तविक जीवन के उदाहरणों से सीखने का अवसर मिलता है। धारणा एक महत्वपूर्ण कारक है जो हमारे दृष्टिकोण को प्रभावित करती है, और अय्यर ने इस बिंदु को विभिन्न तरीकों से चित्रित किया है। तीन, प्रकृति से सीख। किताब में जानवरों की प्रकृति से भी सीखने की बात की गई है। उदाहरण के लिए, अय्यर ने कोकून से बाहर निकलने और तितली के रूप में उभरने के लिए कैटरपिलर के संघर्ष की उपमा का उपयोग किया है। चार, लक्ष्य नियोजन। सफलता के लिए लक्ष्य नियोजन को एक महत्वपूर्ण तत्व बताया गया है। अय्यर ने दिखाया है कि दृढ़ संकल्प, हिम्मत और सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ किसी भी लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। उदाहरण, सुरेश रैना रैना की कहानी बताती है कि कैसे कठिन परिश्रम और समर्पण से सफलता प्राप्त की जा सकती है। रोहित शर्मा शर्मा की मानसिक बाधाओं को पार करने की कहानी पाठकों को प्रेरित करती है कि वे अपनी मानसिक सीमाओं को तोड़कर अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। मुख्य संदेश। दृढ़ संकल्प। सफलता पाने के लिए दृढ़ संकल्प और निरंतर प्रेरणा आवश्यक है। सकारात्मक दृष्टिकोण। सकारात्मक दृष्टिकोण से हर चुनौती को अवसर में बदल सकते हैं। लक्ष्य पर ध्यान। स्पष्ट लक्ष्यों के साथ सही दिशा में काम करने से सफलता सुनिश्चित होती है। द हैबिट ऑफ विनिंग न केवल सफलता के सिद्धांतों को समझने में मदद करती है,